हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए विषय हिंदी लेके आए हैं जो कक्षा 8वीं के लिए है और जो आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र है, अभ्यास प्रश्न पत्र सेट 1, इसके महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेके आए हैं। आपको दो बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे, किस प्रकार के बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे वह देख लीजिए। तो यहाँ पर निर्देश दिए, एक इस प्रकार से आपको सूचना आएगी, इस सूचना के आधार पर आपको 5 प्रश्नों के उत्तर देना होगा। जैसे ये 5 प्रश्न हैं, इन 5 प्रश्नों के। इसके बाद आपका नेक्स्ट प्रश्न क्या रहेगा, गद्यांश रहेगा। इस गद्यांश को पढ़ के आपको 5 प्रश्नों के उत्तर देना है। तो इस प्रकार से यहाँ से आप 10 अंक आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, बहुत सरलता से और बहुत सरल रहेंगे। चलिए देखते हैं प्रश्न क्या है। निर्देश दी हुई सूचना के आधार पर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प चुनकर लिखिए। आपको इस सूचना को पढ़ना है। सूचना को पढ़ने के बाद जो नीचे प्रश्न दिए हैं उनके उत्तर देना है। यहाँ क्या लिखा है देखिए सूचना में, वृक्ष लगाओ प्रदूषण दूर भगाओ। फिर क्या दिया है, अगर एक पेड़ लगाएंगे तब वे हमारे काम आएंगे। फिर यहाँ दिया है, पानी, पेड़ और शुद्ध हवा जीवन की अनमोल दवा। पेड़ हमें देते हैं ऑक्सीजन जिससे चलता हमारा जीवन। पेड़ लगाओ जीवन बचाओ। पर्यावरण संरक्षण एवं वृक्षारोपण का महत्व। वृक्ष लगाइए पर्यावरण को बेहतर बनाइए, पौधे लगाए हरियाली फैलाएं, वृक्ष है सोना इसे ना खोना। तो इस प्रकार से ये आपको क्या दिया है, एक सूचना दी हुई है। इस सूचना के आधार पर आपको नीचे 5 प्रश्न दिए रहेंगे, बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। उन विकल्पों में से आपको सही आंसर चुन के लिखना है। देखिए पहला नंबर क्या कह रहा है, चित्र में किसका महत्व दर्शाया गया है। जो आपका चित्र था अभी उसमें किसका महत्व दर्शाया गया है, तो उसका सही आंसर आ जाएगा वृक्षारोपण। किसका महत्व दर्शाया गया है, तो वृक्षारोपण का। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 2, पेड़ हमें क्या प्रदान करते हैं। तो सभी को मालूम है पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करते हैं, ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। उसके बाद और लकड़ी, फल, मेवा सभी। तो बताइए यहाँ से हमें क्या प्रदान करते हैं पेड़, तो ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, लकड़ी भी और फल मेवा। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, अगर एक पेड़ लगाएंगे तब वे हमारे काम आएंगे, यह नारा किस विषय पर लिखा गया है। क नंबर पेड़ घटाओ अभियान पर, पर्यावरण संरक्षण पर, पेड़ लगाओ अभियान पर, ख एवं ग दोनों पर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा घ नंबर का ख एवं ग दोनों पर। ख में क्या दिया है, पर्यावरण संरक्षण, पर्यावरण बचाने के लिए, और पेड़ लगाओ अभियान, ये दोनों सही हैं। प्रश्न नंबर 4 देखिए, पर्यावरण को बेहतर किस प्रकार बनाया जा सकता है। पेड़ घटाकर, पेड़ लगाकर, वाहन चलाकर, सड़क बनाकर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, पेड़ लगाकर। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, चित्र में वृक्षों को अन्य किस नाम से पुकारा गया है। सोना, मोना, चांदी, आबादी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा चित्र में वृक्षों को अन्य किस नाम से पुकारा गया है, तो चित्र में सोना नाम से पुकारा गया है। तो इसका क नंबर का आंसर सही होगा। तो आप इसके आंसर कैसे दे पाएंगे, इसे पढ़ेंगे आप, पढ़ने के बाद आप बताएंगे और उसके आधार पर आप आंसर देंगे। फिर नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका, प्रश्न क्या दिया है प्रश्न नंबर 6 में, निर्देश, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। सबसे पहले आपको इस गद्यांश को पूरा पढ़ना है। इसको पढ़ने के बाद जो प्रश्न दिए नीचे उनके उत्तर देना है। क्या है, चलिए गद्यांश पढ़ते हैं। अन्याय का अंत न्याय और प्रेम से ही हो सकता है। अन्याय की प्रक्रिया यदि अन्यायपूर्वक की जाए तो अन्याय का ही आदान प्रदान होता है, जो स्थायी संघर्ष तथा भेदभाव का ही पोषण करता है।
इस कारण अन्याय का उत्तर न्याय और प्रेम से ही देना है। किंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि अपने प्रति अन्याय करने वाले में अपने से अधिक बल है तो उसके मन की बात पूरी तरह बल है तो उसके मन की बात पूरी करने के लिए अपने मन को दबा ले अथवा बदल ले। अन्यायकर्ता कितना भी सबल हो उससे भयभीत ना हो। हमें उसके अन्यायपूर्ण प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करना है, भले ही प्राणों की आहुति देनी पड़े। देखिए, ये आपने पद्यांश गद्यांश को पढ़ लीजिए, ध्यान से पढ़ लीजिए, इसे एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार पढ़िए। फिर जो नीचे प्रश्न दिए इनके उत्तर कैसे देना है। जैसे प्रश्न नंबर 6 क्या कह रहा है, उपयुक्त गद्यांश के आधार पर हमें क्या स्वीकार नहीं करना है, न्याय, अन्याय, सत्य, असत्य। तो देखिए इस गद्यांश में क्या कह रहा है, अन्याय का अंत न्याय और प्रेम से ही करना है, अन्याय की प्रक्रिया। तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपका, ख नंबर आ जाएगा, क्योंकि अन्याय की बात कर रहा है। उपयुक्त गद्यांश के आधार पर हमें क्या स्वीकार नहीं करना चाहिए, तो इसका ख नंबर का आंसर आ जाएगा अन्याय। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 7, आदान प्रदान में कौन सा समास है। आदान प्रदान में कौन सा समास है। देखिए इसमें दोनों पद प्रधान है, प्रथम पद और द्वितीय पद दोनों पद कैसे प्रधान है, इसलिए इसका समास कौन सा होगा, द्वंद्व समास। प्रश्न नंबर 8 देखिए, अन्याय शब्द में क्या उपसर्ग है। अन्याय शब्द में क्या उपसर्ग है। उपसर्ग कहाँ लगता है, शुरू में लगता है, तो यहाँ पे उपसर्ग क्या होगा, य, अन या अ। तो इसका सही आंसर आ जाएगा घ नंबर का अ। इसमें अ क्या है, उपसर्ग है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 9, आहुति का अर्थ है चले जाना, न्यौछावर करना, आकरहुति, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ख नंबर का न्यौछावर करना। आहुति का अर्थ क्या हो गया, न्यौछावर करना। इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है, न्याय, अन्याय, न्याय अन्याय, सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ख नंबर अन्याय। इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या हो जाएगा, अन्याय। तो इस प्रकार से बच्चों आपको ये प्रश्न दिए रहेंगे, गद्यांश दिया रहेगा, उसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर बताना है। इस प्रकार जो सेट 1 के आपको 10 प्रश्नों के उत्तर बताए जो एक एक अंक के रहेंगे। इसके बाद दूसरा सेट हमने लेके आए हैं, दूसरा सेट अभ्यास सेट 2, इसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। इसमें भी इस प्रकार से एक सूचना दी रहेगी, इस सूचना को पढ़ने के बाद आपको प्रश्न के उत्तर देना है। देखिए सूचना क्या कह रहा है, मतदाता जागरूकता अभियान 2018, मतदान दिनांक 28 नवंबर 2018, वोट हमाओ है अनमोल, वोट हमाओ है अनमोल, कभू न ले है एको मोल। इसके बाद क्या दिया है, नारी जब पहुंचे बूथ, लोकतंत्र को करे मजबूत, खेत खलियान और गांव में से निकलो, वोट डालने बिना दबाव के निकलो, विनती करते बारंबार, उपयोग करो मताधिकार। उसके बाद नीचे लिखा है जिला निर्वाचन अधिकारी अशोकनगर मध्य प्रदेश द्वारा जनहित में जारी, सौजन्य से किसके, नगर परिषद सादोड़ा, जिला अशोकनगर मध्य प्रदेश। तो इस प्रकार से ये आपको सूचना दी रहेगी, सूचना को आपको ध्यान से पढ़ना है और सूचना को पढ़ने के बाद जो प्रश्न दिए रहेंगे उनके उत्तर आपको बताना है। जैसे पहला प्रश्न क्या दिया है इसमें देखिए, पहला प्रश्न क्या कह रहा है, यह अभियान किसके लिए है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिएंगे, चार ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लीजिए। मतदान की तारीख बताने के लिए, मतदान के प्रति सजग बनाने के लिए, लोगों को मतदान से रोकने के लिए और घ नंबर प्रत्याशियों के चुनाव प्रचार के लिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ख नंबर, मतदान के प्रति सजग बनाने के लिए ये क्या बना है, सूचना है।
इसके बाद नेक्स्ट सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, खेत खलियान और गांव से निकलकर मतदान करने के लिए किसे प्रेरित किया जा रहा है? तो आप कहाँ से देखेंगे, यहाँ पे देखो ये बताया उसने, खेत खलियान और गांव से निकलो, वोट डालने बिना दबाव निकलो। तो किसके लिए कहा गया यहाँ प्रश्न था, खेत खलियान और गांव से निकलकर मतदान करने के लिए किसे प्रेरित किया जा रहा है? ग्रामीण लोगों को, किसानों को, मतदाताओं को, दुकानदारों को। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? सोचो, आपको जो दिया है उसको पढ़ना, चित्र में देखना है, उसके आधार पर ही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ग्रामीण लोगों को। खेत खलियान और गाँव से निकलकर मतदान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है किसको? ग्रामीण लोगों को। अगला प्रश्न, जागरूकता अभियान के लिए स्थानीय भाषा का प्रयोग क्यों किया गया? जागरूकता यानी कि जगाने के लिए जो अभियान चलाया गया उसकी स्थानीय भाषा का प्रयोग क्यों किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर, संदेश को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए। लोकतंत्र की मजबूती के लिए क्या आवश्यक है? पैसा लेकर वोट दे, सभी मतदाता वोट डाले, वोट डालने नहीं जाए, जाति के आधार पर वोट डाले। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ख नंबर, सभी मतदाता वोट डाले। अगला, यह सूचना किस लिए जारी की गई? किसके लिए? जनहित के लिए जारी की गई है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ग नंबर, जनहित में। फिर इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो अब इस गद्यांश को आपको ध्यान से पढ़ना है, इसके आधार पर जो नीचे प्रश्न दिए इनके उत्तर लिखना है। क्या दिया गद्यांश? इस संसार में सबसे अमूल्य वस्तु है समय। इस संसार में सभी वस्तुओं को घटाया बढ़ाया जा सकता है पर समय नहीं। समय किसी के अधीन नहीं रहता, न रह सकता और न किसी की प्रतीक्षा करता है। विद्यार्थी जीवन में समय का अपना महत्व है। समय का सदुपयोग करने वाला व्यक्ति सदैव सफल होकर एक श्रेष्ठ नागरिक बनता है। समय का सदुपयोग तो केवल उद्यमी और कर्मठ व्यक्ति ही कर सकता है। आलस्य समय का सबसे बड़ा शत्रु है। विद्यार्थी को इस शत्रु से सावधान रहना चाहिए। आपने गद्यांश को एक बार दो बार पढ़ लिए। गद्यांश पढ़ने के बाद जो नीचे प्रश्न दिए उनके उत्तर देंगे। जैसे यहाँ दिया प्रश्न नंबर 6, विद्यार्थी का संधि विच्छेद है। तो विद्यार्थी का संधि विच्छेद क्या होगा? विधाधन अर्थी। विधाधन अर्थी, तो क्या होगा? विद्यार्थी होगा। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ग नंबर का विधाधन अर्थी। प्रश्न नंबर 7 क्या है? संसार की सबसे मूल्यवान वस्तु है। संसार की सबसे अमूल्य वस्तु क्या है? समय। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? समय। इसका घ नंबर का आंसर सही होगा। शत्रु का विलोम मित्र, दुश्मन, दोस्त, सभी। तो शत्रु का विलोम क्या होगा? तो शत्रु का विलोम मित्र होगा। श्रेष्ठ नागरिक में विशेषण है, तो विशेषण क्या है जो विशेषता बताता है? तो नागरिक की विशेषता कौन बता रहा है? श्रेष्ठ। तो इसमें विशेषण क्या होगा? श्रेष्ठ। ख नंबर का आंसर सही होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, अमूल्य शब्द में उपसर्ग है। उपसर्ग कहाँ लगता है? शुरू में लगता है। तो इसका अ क्या हो जाएगा? उपसर्ग। तो इसका घ नंबर का आंसर सही होगा। इसका उपसर्ग क्या होगा? अमूल्य का अ। इस प्रकार बच्चों आपके यहाँ पर 10 प्रश्न कंप्लीट हुए सेट नंबर 2 के। इसी प्रकार अगला सेट लेके आए हैं, सेट 3 है जो अभ्यास प्रश्न से संबंधित है और आपको मात्र हम बहुविकल्पी ही प्रश्न बता रहे हैं। इसके पहले के वीडियो में हमने इसके आंसर क्वेश्चन भी बताए हैं और पूरे प्रश्न पत्र को हल करके बताए थे। देखिए निर्देश में क्या दिया, दी हुई सूचना के आधार पर प्रश्न के उत्तर में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। देखिए सूचना क्या है, मोदी सरकार ने बढ़ाया महिलाओं का मान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान बना हरियाणा की शान। फिर यहाँ दिया जनवरी 2015 में लिंगानुपात 1000 लड़के और लड़कियां कितनी 871। फिर 22 जनवरी 2015 में यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है, योजना की शुरुआत के बाद अब लिंगानुपात क्या हो गया? तो 1000 लड़के और 933 लड़कियाँ। तो इस प्रकार से सूचना दी रहेगी, इस सूचना को पढ़ना है और उसके आधार पर आपको जो प्रश्न दिए उनके उत्तर देना है। जैसे प्रश्न क्या दिया है, प्रश्न नंबर 1, चित्र में किस अभियान के विषय में बताया गया है? सरकार बचाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटे बेटियां बचाओ, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आप उस चित्र के आधार पर जो आपको दिया गया है उस चित्र के आधार पर बता सकते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान से, ख नंबर का आंसर सही होगा। प्रश्न नंबर 2 देखिए, जनवरी 2015 में लड़के और लड़कियों का अनुपात कितना था? जनवरी 2015 में लड़के एवं लड़कियों का अनुपात कितना था? तो देखिए चित्र में जनवरी 2015 में लिंगानुपात कितना है, 1000 लड़के और 871 लड़कियां। तो इसका सही आंसर कौन सा आ जाएगा? तो देख लेते हैं, चलिए 1000 लड़के और 871 लड़कियां ने ग नंबर का आंसर इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का अभियान कब प्रारंभ हुआ? तो इस चित्र को ही देखना है आपको। देखो 22 जनवरी 2015 में योजना को की शुरुआत के बाद लिंगानुपात, तो ये कब हुआ था? 22 जनवरी 2015। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? 22 जनवरी 2015, यानी इसका ख नंबर का आंसर सही होगा। अभियान में कौन से प्रदेश की शान के विषय में बताया गया है? तो आप देख सकते हैं अभियान बना हरियाणा की शान, तो किस प्रदेश की बात की है? हरियाणा। तो आंसर में क्या आ जाएगा आपका? हरियाणा। यहाँ पे देखिए क नंबर का आंसर सही होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, चित्र में किस सरकार द्वारा महिलाओं का मान बढ़ाने के विषय में बताया गया है? मोदी सरकार द्वारा, राजस्थान सरकार, दोनों सरकारों, बालाजी सरकार द्वारा। तो बताइए सही आंसर क्या होगा इसका? क नंबर, मोदी सरकार द्वारा। यहाँ पे आपको स्पष्ट दिया है ना, मोदी सरकार ने बढ़ाया महिलाओं का मान। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका यहाँ पे? मोदी सरकार द्वारा महिलाओं का मान बढ़ाने के विषय में बताया गया। इस प्रकार से पांचों प्रश्न आप कंप्लीट हुए। यदि आप पांचों प्रश्न सही सही कर लिए तो आपको 5 अंक इससे आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट गद्यांश आता है आपको। गद्यांश क्या है? पढ़कर नीचे प्रश्नों को उत्तर दीजिए। गद्यांश को पढ़ना है और जो प्रश्न दिए इनके उत्तर देना है। गद्यांश क्या है? एक दिन सिद्धार्थ बगीचे में बैठे थे, अचानक उनके सामने तीर से बिंधा एक घायल हुआ हंस आ गिरा। सिद्धार्थ ने उसे प्यार से उठाया, घाव पर मरहम लगाया। तभी उनका चचेरा भाई देवदत्त आ पहुंचा। उसने हंस मांगा। सिद्धार्थ ने हंस देने से मना कर दिया। विवाद राजा के दरबार तक जा पहुंचा। देवदत्त का कहना था कि उसने हंस का शिकार किया है, इसलिए हंस उसका है। सिद्धार्थ ने कहा कि मैंने हंस के प्राणों की रक्षा की है, इसलिए हंस पर मेरा अधिकार है। राजा ने न्याय करते हुए कहा कि मारने वाले से बचाने वाला सबसे बड़ा होता है। अंततः हंस पर सिद्धार्थ का अधिकार बनता है। राजा ने सिद्धार्थ को हंस दे दिया। अब ये आपने गद्यांश को पढ़ लिए। अब इस गद्यांश के जो नीचे प्रश्न दिए उन प्रश्नों को उत्तर उसके आधार पर देंगे। देखिए, सिद्धार्थ के चचेरे भाई का नाम क्या था? देखिए उस यहाँ पे पढ़ेंगे। एक दिन सिद्धार्थ बगीचे में बैठे, अचानक उसके सामने तीर से बिंधा एक घायल हुआ हंस आ गिरा। सिद्धार्थ ने उसे प्यार से उठाया, घाव पर मरहम लगाया। तभी उसका चचेरा भाई देवदत्त, उसके चचेरा भाई का नाम क्या हो गया? देवदत्त, यानी इसका ग नंबर का आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न क्या है? विवाद शब्द में उपसर्ग है, तो उपसर्ग कहाँ लगता है? शुरू में। तो इसका भी ग नंबर का आंसर सही होगा, वी। उपसर्ग क्या हो जाएगा इसका? वी, विधन वाद, क्या बन गया? विवाद। इसके बाद प्रश्न नंबर 8 क्या कह रहा है? राजा के दरबार का समस्त पद, राजा के दरबार का समस्त पद राज दरबार। राज दरबार शब्द में कौन सा समास है? चार समास बताया, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव, कर्मधारय, तत्पुरुष समास। तो राजा के दरबार, तो बता सकते हैं यहाँ पे कौन सा समास आएगा? यहाँ पे विभक्ति लगी, के विभक्ति लगी, इसलिए तत्पुरुष समास होगा। तो इसका सही आंसर तत्पुरुष। इस गद्यांश का उचित शीर्षक होगा हंस और सिद्धांत, सिद्धार्थ, सॉरी हंस और सिद्धार्थ, सिद्धार्थ और हंस, क एवं ख दोनों सही हैं, कोई सही नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ग नंबर का क एवं ख दोनों सही हैं, हंस और सिद्धार्थ और सिद्धार्थ और हंस, ये उचित शीर्षक हैं। सिद्धार्थ शब्द में कौन सी संधि है? सिद्धार्थ शब्द में कौन सी संधि है? तो इसमें आएगी आपको स्वर्ग संधि। कौन संधि आ जाएगी? स्वर संधि। तो इस प्रकार से आपके 10 प्रश्न कंप्लीट हुए, क्योंकि आपके पेपर में 10 विकल्प इसी प्रकार से आएंगे, एक सूचना के रूप में आएगा और एक गद्यांश के रूप में। तो 5-5 अंक आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं ध्यान से पढ़ के। नेक्स्ट अगला पेपर है आपका सेट 4। इसमें क्या दिया है? ये भी सूचना है के आधार पर प्रश्न के उत्तर में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। यहाँ पे ये नोवेल लिखा है, कोरोना वायरस कोविड-19, खुद रहे सुरक्षित, दूसरों को रखे सुरक्षित, क्या करें और क्या ना करें। बार बार हाथ धोएं, जब आपके हाथ स्पष्ट रूप से गंदे ना हो तब भी अपने हाथों को अल्कोहल आधारित हैंडवाश का साबुन या साबुन और पानी से साफ करें। अगर आपको बुखार, खांसी और सांस लेने में कठिनाई है तो डॉक्टर के संपर्क करें और डॉक्टर से मिलने के दौरान अपने मुंह और नाक को ढकने के लिए मास्क या कपड़े का प्रयोग करें। छींकते और खांसते समय अपना मुंह व नाक टिश्यू या रुमाल से ढकें। अगर आप में कोरोना वायरस के लक्षण है तो कृपया राज्य हेल्पलाइन नंबर या स्वास्थ्य मंत्रालय की 24x7 helpline number पर ये जो नंबर दिया है इस पर कॉल करें। फिर दिया यहाँ पे प्रयोग के तुरंत बाद टिश्यू को किसी बंद डिब्बे में फेंक दें। भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें। यदि आपको खांसी और बुखार का अनुभव हो रहा हो तो किसी के साथ संपर्क में ना जाएं, किसी के पास संपर्क में ना जाएं। अपनी आँख, नाक और मुंह को ना छुएं। देखिए क्या ना करें वाली बात है, क्या करें और क्या ना करें। सार्वजनिक स्थानों पर ना थूकें। हम सब साथ मिलकर कोरोना वायरस से लड़ सकते हैं। इस प्रकार से सूचना दी, सूचना को बहुत बारीकी से पढ़िए। सूचना पढ़ने के बाद आपको जो प्रश्न दिए उनके उत्तर देना है। चलिए प्रश्न क्या है, यह सूचना किस बीमारी के संबंध में है? तो ये कोरोना से संबंधित बीमारी है, तो कोरोना आप उत्तर में लिख देंगे। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 2, मुंह और नाक को ढकने के लिए क्या उपयोग में लाना चाहिए? टोपी, कंबल, मास्क, चादर। तो इसका ग नंबर का आंसर सही होगा, मास्क। यह सूचना किसके हित में जारी की गई है? शासकीय हित में, कर्मचारी हित में, व्यक्तिगत हित में, जनहित में। तो बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा इसका। यह सूचना किसके बारे में जारी की गई है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा जनहित में। घ नंबर का आंसर, हम सब किससे लड़ सकते हैं? कोरोना वायरस से, शत्रु से, हिंसक पशु से, पहलवान से। तो इसका सही आंसर आ जाएगा कोरोना वायरस से। इस सूचना में स्थानीय भाषा का प्रयोग क्यों किया गया? मनोरंजन के लिए, संदेश को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए, शासकीय निर्देशों का पालन करने के लिए, लोगों को भ्रमित करने के लिए। तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, इस सूचना में इसका सही आंसर आपका आ जाएगा ख नंबर, संदेश को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए। फिर इसके बाद आपको क्या दिया, गद्यांश दिया है, गद्यांश को पढ़ लीजिए, उसके बाद उसके प्रश्न को उत्तर देंगे। चलिए गद्यांश क्या है। सज्जन व्यक्ति सबके हित की बात करता है, भले ही उसकी रुचि राजकाज में ना हो या वह अपने जीवन में कितना ही असफल रहा हो, फिर भी वह सबकी भलाई के काम करता रहता है। ऐसा व्यक्ति पक्के जीवट वाला होता है, भले ही उस पर विपत्तियों का पहाड़ टूट पड़े, वह हार नहीं मानता। तो ये आपने गद्यांश पढ़ लिए। अब इस गद्यांश के आधार पर इन प्रश्नों को उत्तर देंगे। सज्जन व्यक्ति किसकी भलाई के लिए काम करता है? स्वयं की, एक व्यक्ति की, सबकी, अपने बच्चों की। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सबकी। सज्जन व्यक्ति सबके हित की बात करता है, ये आपके गद्यांश में दिया हुआ है। असफल शब्द में उपसर्ग है, तो इसमें उपसर्ग आ जाएगा अ, तो इसका ग नंबर का आंसर सही होगा। जीवट वाला में प्रत्यय है, तो यहाँ प्रत्यय क्या होता है, प्रत्यय कहाँ लगता है, बाद में, तो इसलिए इसका प्रत्यय क्या होगा, वाला, तो इसमें घ नंबर का आंसर सही होगा, वाला। सज्जन शब्द का संधि विच्छेद है सत धन जन, सज्जन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कौन सी संधि विच्छेद होगा, साधन जन, सज्जन जन, सतधन जन, सज्जन धन न, तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा 9 का, ग नंबर, सतधन जन, सज्जन। पहाड़ टूटना मुहावरे का अर्थ है बड़ी विपत्ति आना, पहाड़ से गिरना, पहाड़ का टूट जाना, पहाड़ को तोड़ना, तो इसका सही आंसर आ जाएगा क नंबर, बड़ी विपत्ति आना। तो इस प्रकार से आपको इन प्रश्नों के उत्तर देना है। तो यहाँ बच्चों आपके हमने चारों सेट के 10-10 प्रश्न बताए। अब इसके बाद जो आने वाली वीडियो में हम प्रश्नों के उत्तर बता देंगे। यदि आपको ये प्रश्नों के जो विकल्प बताए ये आपके समझ आए हों तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।